खम्बा घनी mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत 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 स्वागत है, घनों घनों अभिनंदन। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। सुबह की शुरुआत कर रहे हैं हम current affairs से और मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा खुश हूँ current affairs दोबारा से स्टार्ट करके। अभी हमारे एक लर्नर वापस आए हैं, पुराने वाले मन्नू नायक। बाकी जो लर्नर्स हैं मैं मिस करती हूँ सबको। एक का नाम अंकित है और जो मेरी current affairs video डेली देखा करते थे, तो आप सब लोग जो है शेयर कीजिएगा। आई होप उन सभी लर्नर्स को पता चल जाएगा कि हमने current affairs फिर से स्टार्ट कर लिया है, ठीक है। हालांकि मेरे ऊपर वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो गया है, स्पेशल क्लासेस लेनी होती है Unacademy पे, जो हमारी फ्री लाइव क्लासेस होती है, प्लस क्लासेस होती है। स्टिल जो है current affairs कर रहे हैं हम, क्योंकि अच्छा लगता है सुबह सुबह उठ के करो, चार पाँच बजे नोट्स वोट्स बनाओ, ठीक है। सबको पीडीएफ जो है R A S cracker Telegram channel पे मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। मैं भूल जाती हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में डालूंगी ताकि आपको दिक्कत ना हो। बाकी जो चैनल का मेन बैनर होता है ना, जहाँ पे लिखा हुआ है mharo Rajasthan, वहाँ पे भी लिंक है। चैनल की डिटेल्स में जाओगे जब हमारे यूट्यूब चैनल पे, वहाँ पे भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और वैसे भी सर्च करोगे आर ए एस क्रैकर तो भी सर्च में आ ही जाएगा, ठीक है। जो नए मेंबर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अभी तक हमारी एमआरपीएन फैमिली का हिस्सा नहीं बने हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी बजाइए। घंटी बजाने के बाद ऑल पे क्लिक करना है ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिले ए टू जेड जो भी मैं वीडियोस डालती हूँ। और mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी इस उद्देश्य के बाद कि एग्जाम को तो किल करना ही है, ठीक है। एग्जाम को तो हम किल करने ही वाले हैं। ये मेरा प्रोफाइल है, इंट्रो है, देख लीजिए, आप पढ़ लीजिए। आरएएस प्रीलिम्स मेंस को क्रैक करने का एक्सपीरियंस है मेरे पास, इंटरव्यू फेस किया है। प्रतिबद्ध सीरीज Rajasthan GK जो है पता ही है, यूट्यूब चैनल पे वीडियो कब आता है, आठ बजे। सेशन जब हम टॉपिक कवर करते हैं, टेस्ट होता है रात को नौ बजे Unacademy के लर्निंग ऐप पे। उस Free Test का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। इस वाले वीडियो में भी आपको कुछ नहीं करना, कोड क्या लगाना है, कोड यहाँ पे दिया है मैंने, नहीं दिया, एम आर पी टेन कोड, अब तक तो कोड रट गया होगा, तो Free Test में एंट्री लेना। आज का टॉपिक रहेगा फोक सॉन्ग्स, ठीक है। राजस्थान के खनिज करने के बाद बहुत, मतलब खनिज लगभग लगभग आधा टॉपिक फिनिश हो गया है हमारा, बस नॉन मेटेलिक मिनरल्स बचे हुए हैं तो उनको हम करेंगे, ठीक है। और आज लोकगीत करेंगे, मजा आ जाएगा। बहुत अच्छी, बहुत प्यारी सी क्यूट सी स्टोरी है, तो मेरी गिटर पिटर सुनने के लिए तैयार रहिएगा। ये सारे कोर्सेज हैं, आप देख सकते हैं। कॉलेज लेक्चरर का युक्ति बैच शुरू किया है क्योंकि हमें दो महीने में with in time frame syllabus को अच्छे तरीके से कवर करना है, तो आप ज्वाइन कीजिएगा। आरएसबी की भी मैं क्लासेस लेती हूँ, English medium, Hindi medium. College lecturer में इंग्लिश मीडियम मेन रहेगा, हिंदी मीडियम भी साथ में करेंगे हम, ठीक है। तो इंग्लिश मीडियम के बच्चे परेशान नहीं हो, कॉलेज लेक्चरर वाले बैचेस जो है खुश हो जाइए आप सब। ये बैच है, मैं पढ़ा रही हूँ Rajasthan art and culture, Rajasthan geography, Rajasthan polity, Priyanka ma'am Rajasthan history पढ़ा रही हैं। कोड लगाना मत भूलना, अपना यूनिवर्सल कोड है M R P ten. Unacademy RPSC platform पे या किसी भी Unacademy की कैटेगरी में जा रहे हो तो आवाज मेरे कानों तक जरूर गूंजनी चाहिए कि बच्चे एम आर पी टेन कोड लगा के आए हैं और Unacademy की टीम जो है वो भी खुश हो जाए, ठीक है। Aspire R S English medium का बैच है, इंडियन आर्ट एंड कल्चर ले रही हूँ। हिंदी मीडियम वाले बैच में राजस्थान पॉलिटी चल रहा है, अभी हमारा विधानसभा टॉपिक चल रहा है, शाम को सात बजे, सवा सात बजे इसकी क्लास होती है। रीट वाले बच्चे ये कोर्सेज हैं, ज्वाइन कर लीजिएगा। उड़ती उड़ती खबर तो आ रही है कि रीट पोस्टपोन होने के चांसेस है, जोधपुर में याचिका वाचिका लगी है आप सब लोगों की, हाँ, लेकिन डेट जो है ये कहूंगी कॉलेज लेक्चरर की चार अप्रैल मान के, रीट की पच्चीस अप्रैल मान के ही तैयारी कीजिए। तो स्मार्ट बनिए, वन स्टॉप सॉल्यूशन है Unacademy प्लस, ज्वाइन कीजिए। M R P ten code universal code है, हर कैटेगरी में लगेगा। आपको प्लस क्लासेस लेनी हो, फ्री क्लासेस लेनी हो, हाँ, कोई भी तरीका E M I credit card पे अवेलेबल है तो आप यूज़ कर सकते हो। अगर आईफोन यूज़ कर रहे हो तो आईफोन पे पैसे वाला दस परसेंट डिस्काउंट नहीं मिलता, तो एंड्रॉयड फ़ोन लैपटॉप से सेम अकाउंट से आप एनरोल कर लीजिए और फिर उसको आईफोन पे चलाइए, कहीं भी चलाइए, चलेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री यानी कि पर्यावरण मंत्रालय ने हाल ही में एक नेशनल एक्शन प्लान, राष्ट्रीय कार्य योजना जो है जारी की है, किस किस जीव जंतु के संरक्षण के लिए, ठीक है। समुद्री कछुआ यानी कि मैरीन टर्टल, ठीक है, great Indian bustard, Brahmaputra dolphin या फिर ब्लैक बक। तो किसके लिए की है बच्चों? मैरीन टर्टल के लिए की है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा अपना? मैरीन टर्टल, समुद्री कछुए के लिए। आज मैंने कुछ डिफरेंट ट्राई किया है, current affairs में बहुत मेहनत की है, तो ये तरीका आपको कैसा लग रहा है और इसमें क्या डिफरेंट आपको नजर आ रहा है बताइएगा, ठीक है। तो कमेंट्स में मेंशन कीजिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला जो है, कौन सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि कौन सी अंतरराष्ट्रीय संस्था जो है उन्होंने एक इवेंट, इवेंट आपके न्यूज़ उसमें है, सिलेबस के अंदर है, इवेंट जो है वो कंडक्ट करवाया है, जिस इवेंट का नाम है restoring cross border mobility. Restoring cross border mobility मतलब कि बॉर्डर्स के अक्रॉस आना जाना। कोविड ने क्या कर दिया, कोरोना ने सबको बिठा दिया अपने घरों में लॉकडाउन करके, सबका आना जाना बंद हो गया, तो उसको अभी क्या करना है, वापस से रीस्टोर करना है। तो ऐसा किसने किया है? संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशन, विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक या फिर विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो किसके द्वारा ऐसा किया गया है? तो देखो बच्चों, सारी चीजें किसके साथ होंगी, दूसरे देश में जाओगे, घूमोगे फिरोगे तो पैसा तो चाहिए, तो इकोनॉमी पे ही सब कुछ डिपेंड करता है। तो इकोनॉमी का फोरम है जिसने इवेंट करवाया है, ऐसे इसको याद रखिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है बच्चों, विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, सही है, क्लियर है सबको। अच्छा, थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं, क्वेश्चन आ जाते हैं, ये आपका आरएस मेंस में भी काम आएगा, इकोनॉमी में पूछ लेंगे, अंतरराष्ट्रीय संस्था सिलेबस में है, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कब बना? तब बना जब बांग्लादेश बन रहा था, ठीक है, जब पाकिस्तान जो है खुरापाती दिमाग कुछ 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 कर, कर रहा था, उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम बना, ठीक है। इसके फाउंडर किन्होंने इसको बनाया है? श्वैब नाम है इनका, क्लॉस श्वैब, ठीक है। क्लॉस श्वैब ने इसको बनाया। बहुत सारी प्राइवेट जो कंपनीज हैं, चार सौ चवालीस कंपनीज के सीईओ मिले थे पूरे मतलब वर्ल्ड की अर्थव्यवस्था को डिस्कस करने के लिए, तो उन्होंने बनाया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड, जिनेवा के अंदर, ठीक है। थोड़ा और अंदर डीप जाके पूछे तो कॉलोनी के अंदर है, ठीक है, कॉलोनी बोल लो इसको।
कॉलोनी जेनेवा स्विट्जरलैंड, आपको याद हो तो जेनेवा स्विट्जरलैंड के पिछले वाले current affairs में मैंने बहुत सारे हेडक्वार्टर्स करवाए थे, तो उसमें ये एक शामिल कर दो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है पब्लिक प्राइवेट कॉरपोरेशन के लिए, ठीक है, अ, सरकारी और गैर संस्क-, अ, सरकारी कोऑपरेशन के लिए, ठीक है, अ, इकोनॉमिक फोरम में अर्थव्यवस्था को डिस्कस करती है, ये, ये सारे काम है। इसका पहले जो का-, नाम था इकोनॉमिक यूरोपियन इकोनॉमिक मैनेजमेंट, ऐसा कुछ नाम था, ठीक है। पहले इसका नाम ओरिजिनली वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम नहीं था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड के जेनेवा के अंदर। स्विट्जरलैंड देख रहे हो, स्विट्जरलैंड के बॉर्डरिंग देश देख ले, फ्रांस, कल हमने फ्रांस किया था, आज उसके पड़ोसी देश की बात कर रहे हैं स्विट्जरलैंड। जर्मनी इसका बॉर्डर है, इटली इसका बॉर्डर है, याद रखोगे स्विट्जरलैंड के बॉर्डरिंग देश कौन कौन से हैं? फ्रांस, जर्मनी, इटली। और ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, मतलब इसके आसपास कोई समुद्र नहीं लग रहा है। और स्विट्जरलैंड घूमने का मन तो सबका करता ही होगा, है ना भाई। इसकी राजधानी जो है ज्यूरिख है, ज्यूरिख है आई थिंक सो, है ना। चले ठीक है, हाँ ये पूछा जा सकता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में भारत की तरफ से किसने प्रेजेंटेशन दिया, किसने जो है अपना भाषण दिया, तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने, ठीक है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है clear transparent timely sharing of crucial information on public health emergency by undertaking rapid risk assessment and dissemination of risk is the key to striking a balance between public health and trade and travel. यानी कि वो सीधा सीधा इनडायरेक्टली निशाना किस पे हो रहा है? चीन पे निशाना हो रहा है। भाई आपको पब्लिक हेल्थ कोई इमरजेंसी है स्वास्थ्य संबंधित, उसकी क्रिस्टल क्लियर इंफॉर्मेशन शेयर की जानी चाहिए थी ताकि सारे वर्ल्ड की पब्लिक हेल्थ अच्छे से मेंटेन हो और ट्रेड और ट्रेवल को करने के लिए, समझ गए। तो सीधा सीधा किस पे निशाना ठोक दिया है हमने भाई, ठीक है, ये इन्होंने किया। अच्छा बच्चों, इस क्वेश्चन में आपसे एक और चीज पूछी जा सकती है कि ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का कौन सा मतलब वो है नेटवर्क टुडे, तो याद रख लो बच्चों, ये यहाँ पे याद रखना है, world economic forum common trust network today, video conference के थ्रू ये हुआ है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का कॉमन ट्रस्ट नेटवर्क टुडे, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, सही है, इसको याद रख लेना, इसीलिए मैंने इसको लिया है। दूसरा जो है, इसको हम और किस नाम से जानते हैं, अब जरूरी नहीं है हर बार रिस्टोरिंग क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी पे ही क्वेश्चन आएगा, वो पूछ लेंगे डेवोस समिट कहाँ हुआ, तो इसका जो है दूसरा नाम डेवोस समिट है, ठीक है। डेवोस मतलब स्विट्जरलैंड से हुआ और हुआ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू है, याद रखोगे ये पॉइंट आपको। World economic forum, Davos summit, restoring cross border mobility और एक और चीज थी कॉमन ट्रस्ट। तो ये चार कीवर्ड है इसके जो हमें याद रखने हैं, रटने हैं, भूलना नहीं है, नहीं भूलोगे मुझे पता है, ठीक है। अनरिस्ट्रिक्टेड क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी अगर होगी तो उससे क्या हो, उसके लिए वो कह रहे हैं सारे स्टेक होल्डर्स, मतलब जितने भी वर्ल्ड की कंट्रीज हैं उनके बीच में कंसल्टेशन जरूरी है, ठीक है। तो ये अभी की current affairs की न्यूज है बच्चों, 28 जनवरी 2021। उसके बाद जो है मैं आपको बताती हूँ, थोड़े टाइम पहले, थोड़े टाइम पहले ये ज- <clears throat> एक सेकेंड, क्या हो जाता है मुझे आजकल <coughs> बोलते बोलते, एक सेकेंड, <laughs> झंडू बाम होता है भाई, क्या करूं, मेरे साथ होता है। आप में से किस किस के साथ झंडू बाम होता है तो मी करके टाइप करो, यस मैम होता है। ये जेड भी लिखो कि हाँ जी मैडम हमारे साथ भी हो ही जाता है झंडू बाम। अब तक लाइक तो चिपका दिया होगा, तो लाइक नहीं किया तो लाइक करो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, शेयर नहीं किया तो शेयर करो, क्योंकि mharo Rajasthan तब भी हर गांव हनी नुक्कड़ तक पहुंचना चाहिए, हर बच्चे की जुबान पे नाम आना चाहिए mharo Rajasthan से पढ़ के आए हैं, एग्जाम क्लियर किया हमने, ठीक है। ये जो है क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी वाला, ये है डेवोस समिट। अगर पूछ ले डेवोस डायलॉग क्या है, तो डेवोस डायलॉग जो है पिछले ही महीने जनवरी में हुआ है। प्राइम मिनिस्टर ने इस पे अपना भाषण दिया था। डेवोस समिट में डॉक्टर हर्षवर्धन, डेवोस डायलॉग कोई पूछे आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस पे अपना भाषण दिया था, ठीक है। और सारे लीडर्स आए थे इसमें, वही ग्लोबल रीजनल इंडस्ट्रियल एजेंडा सबके हैं ही, ठीक है। लॉन्च ऑफ, हाँ इसमें लॉन्च क्या हुआ है, प्रोग्राम का नाम पूछ सकते हैं डेवोस डायलॉग के अंदर, ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव, ठीक है बच्चों, ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव। इसकी हिंदी ढूंढने की कोशिश बहुत की, मिला नहीं मुझे आज, ठीक है। डेवोस डायलॉग पे क्या कौन सा इवेंट लॉन्च हुआ है बच्चों, ग्रेट रीसेट इनिशिएटिव लॉन्च हुआ है। क्लियर है सबको, ठीक है, आई होप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को ये हुआ है, फिर मिल गया, मैंने ले लिया इसको। प्रधानमंत्री जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू भाषण इसमें अपना दिया है, ठीक है। ग्रेट रीसेट पहल, बच्चों ये देखो, ये पूछा जाए तो याद कर लाना, भूलना नहीं है, ठीक है। हो गया ये सारा, हाँ चले आगे मूव ऑन करते हैं, ठीक है। तीस जनवरी को कौन सी भारत की मीनार जो है, मॉन्यूमेंट है, उस दिन कौन सी मीनार को जो है सजाया गया और इस दिन कौन सा दिवस मनाया गया? Neglected tropical disease day. Neglected tropical disease day यानी कि उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोगों वाला दिवस जो है मनाया गया है तीस जनवरी को, किस भारतीय स्मारक पे, ठीक है। तो इसको पूरा लाइट कर दिया गया था, जलाया गया। अब ये हिंदी क्या है बच्चों, मैं क्या बताऊं, दिए वगैरह जलाए गए थे, रोशनी की गई थी, ठीक है। इसको जगमगाया गया था, इसको ऐसे कर लो, ये गूगल ट्रांसलेशन पे ऐसी हिंदी आती है ना, गुस्सा आता है। इंडिया गेट, कुतुब मीनार, ताजमहल या फिर स्वर्ण मंदिर, ठीक है। तो इसका आंसर है बच्चों कुतुब मीनार, ठीक है, कुतुब मीनार याद रखना तीस जनवरी को, ठीक है। तीस जनवरी को और कौन सा दिवस मनाते हैं अभी आगे आएगा, देख तो, और जिसको आता है तो आंसर दो मुझे, ठीक है। कुतुब मीनार को जो है पूरा लाइटन कर दिया गया, चमका दिया गया था इसको नेशनल ट्रॉपिकल डिजीज मना, डे मनाने के लिए। उसके बाद है अमृत महोत्सव, अभी न्यूज में था हाल ही में, ठीक है। तो किस चीज की सेलिब्रेट किया गया अमृत महोत्सव के दिन, क्या मनाया गया, क्यों मनाया गया ये? एक सौ पच्चीसवीं बर्थ एनिवर्सरी थी नेताजी की, सुभाष चंद्र बोस जी की एक सौ पच्चीसवीं जयंती थी। भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष की खुशी में हमने अमृत महोत्सव मनाया है या 1971 युद्ध के 50 वर्ष हो रहे हैं तब, और करगिल युद्ध के 50 वर्ष हो रहे हैं तब। तो बच्चों अमृत महोत्सव हमने बनाया है। मुझे लग रहा है ज्यादातर बच्चे नेताजी की जयंती वाला आंसर देंगे, लेकिन नहीं, वो सही आंसर नहीं है। इसका सही आंसर है भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पे 15 अगस्त को, ठीक है। तो हमने क्या मनाया है उस टाइम पीरियड पे? अमृत महोत्सव। अमृत महोत्सव याद रखोगे सब, भूलोगे तो नहीं। इसके साथ साथ बाकी के दिन भी याद कर लेते हैं। अभी थोड़े दिन पहले मैंने आपको कराया था पराक्रम दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में कब? 23 जनवरी को। और 30 जनवरी को जिस दिन नेशनल ट्रॉपिकल डिजीज डे मनाया गया, उस दिन गांधी जी की पूर्ण पुण्यतिथि के लिए हम क्या मनाते हैं? शहीदी दिवस मनाते हैं। तो 30 जनवरी को शहीदी दिवस, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस और, और अमृत महोत्सव हमने कब मनाया है? 15 अगस्त, 75 साल पूरे हो गए भारत की आजादी के उसके उपलक्ष्य में, ठीक है। कैसी लग रही है क्लासेस बताइएगा जरूर मुझे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अभी हाल ही में नेशनल इम्यूनाइजेशन दिवस मनाया गया, ठीक है। तो इस दिन कौन से डिजीज, कौन सी बीमारी के खिलाफ वैक्सीनेशन प्रोग्राम की शुरुआत की गई है, ठीक है, रोस्ट किया गया है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया है कौन सी बीमारी के खिलाफ टीकाकरण को, तो क्षय रोग, छोटी चेचक यानी कि स्मॉल पॉक्स, पोलियो या फिर कोविड। तो हो सकता है अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो कोविड पे निशान लगाया होगा, नहीं, Covid is not the right answer, polio वाले दिन को, ठीक है। पोलियो का टीकाकरण शुरू किया गया है, उस दिन हमने क्या मनाया है? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, नेशनल इम्यूनाइजेशन डे। कोरोना वाली वैक्सीन कब शुरू हुई है? 16 जनवरी, करवा दिया है मैंने ये, 16 जनवरी 2021, ठीक है। और जिनको पहले दी गई है वो उनका नाम जितना मुझे याद आ रहा है मनीष कुमार उनका नाम है, जिनको एम्स के अंदर पहले व्यक्ति जिन्होंने कोरोना की वैक्सीन भारत में ली है, ठीक है। स्मॉल पॉक्स नहीं आएगा छोटी चेचक, क्योंकि ये भारत से एलिमिनेट हो चुका है, अब भारत में नहीं है स्मॉल पॉक्स डिजीज जो है नहीं एग्जिस्ट करता। यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो किस दिन मनाया हमने राष्ट्रीय पोलियो टीकाकरण दिवस? इकतीस जनवरी 2021 को। किस दिन मनाया बच्चों? इकतीस जनवरी 2021 को, ठीक है। प्रेसिडेंट जो हमारे राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी ने इस प्रोग्राम की पल्स पोलियो प्रोग्राम 2021 वर्ष का जो है उसके पहले राउंड की क्या किया है, उद्घाटन किया है, बच्चे को राष्ट्रपति भवन के अंदर जो है वैक्सीन पिला के, ठीक है। अभी जो है इसके अंदर ये जो राष्ट्रीय टीकाकरण प्रोग्राम है पोलियो वाला, पल्स पोलियो प्रोग्राम, इसके अंदर कितने बूथ बनाए जाएंगे? 7 लाख बूथ बनाए जाएंगे, ठीक है। पोलियो वैक्सीनेशन प्रोग्राम शुरू हो गया है, 7 लाख बूथ इसके लिए बनाए जाएंगे, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है बुक से रिलेटेड है। The little book of encouragement is written by, ठीक है, तो इसकी तो हिंदी भी यही होगी। The little book of encouragement किसके द्वारा लिखा गया है? शशि थरूर, दलाई लामा, नरेंद्र मोदी या फिर जो बाइडेन। तो किसने लिखा है? तो लिटिल बुक ऑफ एनकरेजमेंट लिखा है बच्चों दलाई लामा जी ने। किन्होंने लिखा है, इसको सीधा याद ही कर लो, दलाई लामा जी ने लिखा है लिटिल बुक ऑफ एनकरेजमेंट, ठीक है। हाँ, तो तिब्बत के जो है आध्यात्मिक नेता हैं, ठीक है, नेता नहीं कहेंगे, आध्यात्मिक गुरु हैं, स्पिरिचुअल लीडर, ठीक है। दलाई लामा, इन्होंने अपनी बुक जो है लॉन्च की है। इस बुक में 130 कोट, इन्होंने जो अच्छे अच्छे कोट होते हैं वो सारे लिखे गए हैं। बुक को एडिशन किया है रेणुका सिंह ने और ये पब्लिश की है किसने, पेंगुइन रैंडम हाउस ने। जितनी बड़ी बड़ी किताबें होती है पेंगुइन हाउस हर जगह पे पहुंच जाता है, वही करता है मोस्टली सारी किताबों को पब्लिश, ठीक है। तो इसमें ज्यादा सोचना नहीं है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। इन्होंने इसमें भारत चाइना रिलेशन के बारे में भी लिखा कि कोविड नाइन्टीन में सारे देशों को मिलजुल के काम करना चाहिए, ठीक है। इन्होंने ये लिखा कि तिब्बत और चाइना को भी मिलके काम करना चाहिए, चाइना को अपना दुश्मन ना समझे, क्योंकि आध्यात्मिक गुरु है ना, तो वो मिलने वाली ही बात करेंगे, तो वैसी ही बातें इसमें करी गई हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए, कॉलेज लेक्चरर वाले बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि person and places in news, ठीक है, आपके उसमें है। एक दिन मैं कोशिश करूंगी पर्सन प्लेसेस स्पोर्ट्स वाले इकट्ठा एक जो है एक महीने का वीडियो बना के आपका डाल दें, आधे घंटे में 45 मिनट्स में सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। वीडियो को लाइक किया या नहीं किया? किया तो येस टाइप कर दो कि हाँ जी मैडम कर दिया है लाइक, ठीक है। लाइक करो, शेयर करो, क्योंकि आप लोग जितना मोटिवेट करते चले जाओगे उतना ही अच्छी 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 बहुत मस्त वाली वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। चलो, तो अभी कौन सा देश है, ठीक है, एक बाशान चार आइलैंड है, बाशान चार द्वीप, वो जितने भी रिफ्यूजीज हैं ना उनको कहाँ पे भेज रहा है, बाशान चार आइलैंड के अंदर भेज रहा है। कौन सा देश भेज रहा है, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका या फिर मालदीव। तो ये बच्चों भेज रहा है बाशान और बांग्लादेश, ठीक है। कौन सा देश भेज रहा है, बांग्लादेश। कौन से रिफ्यूजीज को भेज रहा है, रोहिंग्या रिफ्यूजीज को भेज रहा है आइलैंड के ऊपर, ठीक है। वो उनको वहां पे विस्थापित, मतलब वहां पे स्थापित कर रहा है ऐसा करके, ठीक है। तीसरा ग्रुप इसने भेजा है रोहिंग्यास का, बाशान चार आइलैंड, याद कर लो ये आइलैंड कहाँ पे है, बंगाल की खाड़ी के अंदर है, क्वेश्चन आएगा। बाशान चार आइलैंड बंगाल की खाड़ी में 4000 रिफ्यूजी को ये दिसंबर से अब तक भेज चुका है बांग्लादेश। लेकिन जो मानवाधिकार वाले ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है वो जो है बोल रहे हैं कि इनका पुनर्वास सही तरीके से किया जाए, ऐसे इनको रैंडमली कहीं पे भी विस्थापित ना किया जाए, ठीक है। तो बांग्लादेश याद करना, बाशान चार आइलैंड कहाँ पे है, बांग्लादेश के पास, बंगाल की खाड़ी में, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट प्लेस है, ठीक है। अल होल अभी हाल ही में न्यूज में था, इसको अल होल भी लिखा जाता है, एच ए डब्ल्यू एल भी लिखा जाता है, कुछ भी आप ले सकते हो। ये रिफ्यूजी कैंप के लिए फेमस है, ठीक है। अल होल जो जगह है यहाँ पे बहुत सारे रिफ्यूजीज रहते हैं बच्चों। ये कौन से देश के अंदर जगह है, लिबिया में, इराक में, सीरिया में या फिर लेबनान में? ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी भी बहुत पूछती है और हमारे तो पेपर में दिया ही हुआ है इंपॉर्टेंट पर्सन एंड प्लेसेस, तो हमारे लिए तो इंपॉर्टेंट है ही हर एग्जाम के लिए RPSC के, सही है।
तो अल होल कहाँ पे है बच्चों? ये सीरिया के अंदर लोकेटेड है। कहाँ पे है? सीरिया के अंदर। सीरिया की बहुत बुरी हालत है, बहुत बुरी हालत है। ये बड़े बड़े देश अपनी शत्रुता जो है छोटे छोटे देशों के ऊपर निकालते हैं, ठीक है, सीरिया तो ठीक है। यूएन टेर, काउंटर टेररिज्म जो चीफ है, ठीक है, उन्होंने बोला है कि जितने बच्चे यहाँ पे ह्यूज कैंप के अंदर अल होल में फंसे हुए हैं उनको वापस लिया जाए, उनको रिहेबिलिटेट किया जाए, ठीक है। सत्ताईस हजार बच्चे ये जो हैं इस्लामिक स्टेट एक्सट्रीमिस्ट जो हैं उनके जो है मोस्टली ये बच्चे हैं, ठीक है। तो कंट्री का ये सबसे बड़ा कैंप है सीरिया का, ठीक है, सीरिया का ये सबसे बड़ा कैंप है, ठीक है। ये देखो बहुत बुरी हालत है इन बच्चों की, ठीक है। तो आप सोच सकते हो कि अगर आप अपने आप को कभी बोलते हो कि मेरी बहुत बुरी हालत है, मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो वर्ल्ड में और लोगों के साथ बहुत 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 बुरा भी हो रहा है, तो आप उससे बहुत अच्छी कंडीशन में हो, तो आपको लाइफ को पॉजिटिव लेके खुश रहना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो सीरिया बच्चों देखें ज़रा, सीरिया याद है सारे का सारा पीले, ठीक है, वो मेडिटेरेनियन सी, बसंती और हैरी याद आ रहा है। तो ये भूमध्य सागर को बॉर्डर करता है, ये लैंडलॉक्ड कंट्री नहीं है। इसके बॉर्डरिंग, इसको बाउंड सीमा वाले देश कौन कौन से हैं? टर्की आएगा, इराक आएगा, इजराइल, जॉर्डन, लेबनान, ये सारे देश इसको बॉर्डर करते हैं और भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी को टच करता है। अगली फिगर में देखते हैं, ध्यान से नजर आएगा आपको, ठीक है। अब ये सऊदी अरेबिया वाले तो याद होंगे, मिडल ईस्ट के देश मैंने याद करवाए थे। सऊदी अरेबिया के कुत्ते बहरे हो गए क्योंकि वो कतर कतर कर रहे हैं, और फिर यमन, ओमान और यूएई, ये याद है। इससे थोड़ा सा ऊपर चले जाओ, सीरिया आ गया। अब आपको ये देश और अच्छे से याद हो गए क्योंकि ये वाला पोर्शन हम कर चुके हैं, ठीक है। सीरिया, ठीक है, ये देखो टर्की ऊपर, इराक साथ में, जॉर्डन, इजराइल और लेबनान, वेस्ट बैंक, गाजा पट्टी, ठीक है, ये सारे इसके ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बॉर्डरिंग में हैं। वैसे वेस्ट बैंक नहीं लग रहा है, छोड़ो उसको, Israel, Jordan, Iraq, South Saudi Arabia नहीं आएगा, टर्की और ये हमारा मेडिटेरेनियन सी। तो क्वेश्चन क्या है पूछ सकते हैं, इसके बॉर्डरिंग राज्यों में क्या सऊदी अरेबिया इसके बॉर्डर में है? नहीं है, ये याद रखना, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई बार, ठीक है। तो सीरिया जो है मेडिटेरेनियन सी को टच करता है, ये न्यूज में है तो ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। और इसमें अल होल देख लिया आपने, यहाँ पे लोकेटेड है अल होल, ठीक है, ये वो जगह है जहां पे ये रिफ्यूजी कैंप है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अरुण हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये कौन से देश में है? ये अभी हाल ही में न्यूज में था, भारत में, नेपाल में, बांग्लादेश में या फिर भूटान के अंदर। तो अरुण हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बच्चों जो है इसका निर्माण होगा नेपाल के अंदर है। अब भारत से क्या लेना देना है देखते हैं नेपाल में, हालांकि जो नेपाल के प्रधानमंत्री जो है केपी शर्मा ओली, अब तो नहीं है, अब तो पार्टी ने बर्खास्त कर दिया इनको, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इन्वेस्टमेंट बोर्ड जो नेपाल के हैं, निवेश बोर्ड जो है नेपाल का, उन्होंने भारत के सतलुज जल विद्युत निगम को, ठीक है, भारत के सतलुज जल विद्युत निगम को अरुण जल अरुण विद्युत परियोजना पे काम करने का मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, या मतलब एक वो हो गया है कि हाँ ये जो है काम करेगा। क्या नाम है इसका, याद रख लो, सतलुज जल विद्युत निगम, ठीक है। यहाँ पे जो है छः सौ उनासी सिक्स सेवन नाइन मेगावाट जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी। इसका कॉस्ट कितना आएगा? सौ अरब नेपाली रुपी, हमारे वाले नहीं, सौ अरब नेपाली रुपी से ज्यादा इसका कॉस्ट आएगा। तो अरुण हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ पे, याद रखना भारत में नहीं है बच्चों, नेपाल के अंदर है, ठीक है। आई होप आपको आज की करंट अफेयर सीरीज अच्छी लगी होगी, कैसी लगी बताइएगा जरूर। और मेरी फ्री क्लासेस देखने के लिए Unacademy पे या प्लस क्लासेस देखने के लिए हमारा यूनिवर्सल कोड है एम आर पी टेन, इसको लगाओ, आओ देखो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बहुत कंफर्टेबल जोन में आप अपनी पढ़ाई करोगे। मेरी प्यारी सी क्यूट सी प्लस सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बन जाओ, एम आर पी टेन कोड लगाओ बिंदास, ठीक है। आर ए एस वाले बच्चे दो साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे, ठीक है, बिना सोचे बिना समझे, क्योंकि आपको प्री मेंस इंटरव्यू की तैयारी करवाई जाएगी, RPSC इतना टाइम लगा ही देगी। रीट वाले बच्चे, कॉलेज लेक्चरर वाले बच्चे तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले लें, ठीक है, वो आपके लिए सही रहेगा। कोड लगाना मत भूलना एम आर पी टेन, लैपटॉप से एंड्रॉयड फ़ोन से ही सब्सक्राइब करना, ठीक है, ताकि आपको दस प्रतिशत डिस्काउंट मिल सके। और, और last but not the least, Telegram channel R S cracker से जुड़ जाइए, जहां पे मैं आपको क्या देती हूँ, पी डी एफ देती हूँ। कल वाली डालना भूल गई ना राजस्थान की, या डाल दी मुझे याद नहीं, आज चेक करती हूँ, नहीं डाली तो डाल दूंगी, आज वाली भी डाल दूंगी। और ये मेरा कनेक्ट नम, कॉन्टेक्ट नंबर है, कोई आपको बात पूछनी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और last but not the least, video पसंद आया तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। कल मिलती हूँ, कल नहीं रात को आठ बजे मिल रही हूँ, लोकगीत करेंगे यूट्यूब पे, और रात को नौ बजे फ्री लाइव क्लास के अंदर, ठीक है। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। और बस, ठीक है, आपका दिन अच्छा हो, हैव अ नाइस डे। सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।